भारत का एक राज्य है उड़ीसा। भारतीय टीम ने दशकों बाद, करीब 50 साल बाद जब हॉकी में ओलंपिक में मेडल जीता तो भारतीय हॉकी खिलाड़ियों के ऊपर देश का ध्यान यकायक चला गया और उन्होंने उस जर्सी पे लिखा हुआ ओडिशा शब्द देखा कि शब्द क्यों लिखा हुआ है, क्यों भारतीय जर्सी जिसपे नीचे इंडिया लिखा है ऊपर ओडिशा लिखा है। अक्सर प्रायोजक कंपनियां अपना नाम अपना लोगो लिखाती है। पहले सहारा का नाम हुआ करता था, सहारा कंपनी डूबी तो भारतीय क्रिकेट और हॉकी दोनों की जर्सी से नाम गायब हुआ, अलग-अलग कंपनियां आई, लेकिन हॉकी की टीम पर उड़ीसा का नाम क्यों? जी हां, भारतीय हॉकी को आगे लाने वाले एक व्यक्ति जो कि एक पॉलिटिशियन, जो कि एक राज्य के मुख्यमंत्री, नाम नवीन पटनायक, विदाई हो गई है नवीन पटनायक की। कहा जाता है कि अगर वो दो महीने और मुख्यमंत्री रहते तो देश में सर्वाधिक समय तक किसी राज्य का सीएम रहने का खिताब उनके नाम पर होता। अभी भी वह देश में दूसरे नंबर पर हैं कि जो लगातार किसी राज्य के मुख्यमंत्री रहे हैं और 25 साल तक इन्होंने निर्बाध शासन किया है। पवन कुमार चामलिंग के बाद में अगर देखा जाए तो नवीन पटनायक दूसरे नंबर पर हैं। नवीन पटनायक में ऐसा क्या कि लोगों ने उन्हें इतना प्यार दिया और लगातार दिया। नवीन पटनायक की हिस्ट्री में जाएं तो हमें बिजयनंदा पटनायक को याद करना बनता है। बिजयनंदा पटनायक जिन्हें लोग बीजू पटनायक कहते हैं, भारत ही नहीं इंडोनेशिया बीजू पटनायक को नहीं भूल पाता। तो बिजयनंदा पटनायक जिनको लोग प्यार से बीजू कहते हैं, बीजू की पहचान एक स्वतंत्रता सेनानी, समाजवादी नेता, साहसी पायलट और बड़े राजनेता के रूप में भी रही हैं। उन्हें आधुनिक ओडिशा का शिल्पकार माना जाता है। इंडोनेशिया की आजादी में बीजू पटनायक की अहम भूमिका रही थी। इन्हीं नवीन पटनायक के पिता की। भारत की स्वतंत्रता की लड़ाई में जवाहरलाल नेहरू और बीजू पटनायक की दोस्ती काफी भरोसेमंद मानी जाती थी। भारत और इंडोनेशिया के संबंध पुराने समय से रहे हैं, इसलिए नेहरू खुद की दिलचस्पी जो है वो इंडोनेशिया की आजादी में थी। नेहरू खुद उपनिवेशवाद के खिलाफ थे और बीजू को उन्होंने इंडोनेशिया को डचों से मुक्त कराने में मदद करने की जिम्मेदारी दी। बीजू पटनायक फाइटर पायलट के तौर पे 1948 में ओल्ड डकोटा एयरक्राफ्ट लेकर सिंगापुर से होते हुए जकार्ता पहुंचे थे। तो वो यहाँ स्वतंत्रता सेनानियों को बचाने पहुंचे। डच सेना ने आ, उन्हें मार गिराने की कोशिश की, लेकिन पटनायक जकार्ता के पास आनन फानन में उतरते हैं। उन्होंने जापानी सेना के बचे हुए ईंधन का इस्तेमाल किया, कई विद्रोही इलाकों में अपने फाइटर प्लेन से दस्तक दी और प्रमुख विद्रोही सुल्तान शहरयार सुकर्णो को लेकर वो दिल्ली आ गए और नेहरू के साथ उन्होंने गोपनीय मीटिंग कराई।
यही डॉक्टर सुकर्णो आजाद इंडोनेशिया के पहले राष्ट्रपति बने। इस बहादुरी के काम के लिए बिजयनंदा पटनायक उर्फ बीजू पटनायक को मानद रूप से इंडोनेशिया की नागरिकता दी गई और इंडोनेशिया के सर्वोच्च सम्मान भूमिपुत्र से उन्हें नवाजा गया। बीजू पटनायक ने जो पुरस्कार पाया यह किसी विदेशी को नहीं दिया जाता। उन्नीस सौ छियानवे में इंडोनेशिया पचासवां स्वतंत्रता दिवस मनाता है और बीजू पटनायक को पुरस्कार बितांग जसा उताम से सम्मानित करता है। जिस दिन सुकर्णो की बेटी पैदा हुई उस दिन तेज बारिश हो रही थी, बादल गरज रहे थे। बीजू पटनायक ने उसका नाम सुझाया मेघावती। मेघावती बाद में इंडोनेशिया की पांचवी राष्ट्रपति भी बनी। पटनायक ने तिब्बत और भारत को हवाई संपर्क से जोड़ने की कोशिश की थी। ऐसा उन्होंने तिब्बत के उन्नीस सौ इक्यावन में चीन के कब्जे से पहले ही किया था, लेकिन सरकार से पूरी नहीं मदद नहीं मिली, ऐसे में वो नाकाम रहे। तो बीजू पटनायक के साथ साथ हम याद करना बनता है नवीन पटनायक की विधायक के उपलक्ष्य में हम बीजू को याद कर रहे हैं आज। तो चौबीस साल तक चुनाव में लगभग अजय रहे नवीन पटनायक, भारी हार का सामना करना पड़ा है। यह उस बीजेपी से नवीन पटनायक की हार है। तो नवीन पटनायक उस बीजेपी से चुनाव हारे हैं जिसने नब्बे के दशक में उड़ीसा की राजनीति में उनके प्रवेश का समर्थन किया था। उड़ीसा में लोकसभा के साथ कराए गए विधानसभा चुनावों के नतीजों में बीजेपी को जो स्पष्ट बहुमत मिला है, जिसमें एक सौ सैंतालीस में से अठहत्तर बीजेपी और लोकसभा की बीस में, इक्कीस में से बीस सीटों पर जीत हासिल की है। भाजपा यह पहली बार अपनी सरकार बना रही। नवीन पटनायक लगातार चौबीस साल तक निर्बाध शासन करते हैं, लगातार पांच विधानसभा के चुनाव जीतते हैं। तो Biju Janata Dal जो है वो इक्यावन सीटों पर जीत दर्ज करती हैं, लेकिन लोकसभा में शून्य पर रहती हैं। नवीन पटनायक उन दो में से एक सीट पे हार गए जहां उन्होंने चुनाव लड़ा था। तो पिछली बार उन्नीस सौ सैंतालीस, कुल एक सौ सैंतालीस में से एक सौ सत्रह सीटें BJD ने जीती थी और बारह लोकसभा सीटें जीती थी। दो हज़ार आठ में बीजेपी BJD से अलग हो जाती है और उसके बाद कई सालों तक कोई खास कामयाबी नहीं मिली। उन्नीस में उन्होंने ओडिशा में लोकसभा की आठ सीटें जीती थी, जबकि एक साथ कराए गए विधानसभा चुनाव में बीजेपी को तेईस सीटें मिली और कांग्रेस को तीसरे नंबर पर धकेलते हुए बीजेपी पिछली बार प्रमुख विपक्षी पार्टी रही थी। इसी को ध्यान में रखते हुए नवीन पटनायक जो है अपने पांचवें कार्यकाल में सांस्कृतिक राजनीति का सहारा लेना शुरू करते हैं। उन्हें एहसास होता है कि छोटे कस्बों और शहरों में आकांक्षी और युवा मतदाताओं का एक वर्ग बीजेपी का समर्थन करता है। तो नवीन ने कल्याणकारी स्कीमों से आगे देखना शुरू किया, जो कि उनकी राजनीति का केंद्र बन जाता है। नवीन मतदाताओं के इस नए वर्ग को साथ लाने के लिए उड़ीसा को भारत का एक स्पोर्ट्स कैपिटल के रूप में पेश करते हैं, जो क्रिकेट से इतर खेलों को बढ़ावा देते हैं। हॉकी का मैं जिक्र कर चुका, वॉलीबॉल और बैडमिंटन को भी।
उड़ीसा की सरकार पुरुष और महिला नेशनल हॉकी टीमों को प्रायोजित करती रही। बड़े दिखावे के साथ, बड़े प्रभावी धूमधाम और प्रभावी दिखावे के साथ उन्होंने दो हॉकी के विश्व कप भी आयोजित किए। अब राम मंदिर निर्माण के बाद बीजेपी के प्रति बढ़ते झुकाव का मुकाबला करने के लिए BJD सरकार ने पुरी के जगन्नाथ मंदिर के आसपास एक हेरिटेज कॉरिडोर का निर्माण भी कराया। साथ ही पूरे ओडिशा में सभी प्रमुख मंदिरों का जीर्णोद्धार और सौंदर्यकरण भी कराया। इस साल के शुरू में राज्य सरकार ने राज्य के साहित्य और साहित्यकारों को सम्मानित करने के लिए पहला विश्व ओडिया भाषा सम्मेलन भी आयोजित किया। सरकार ने बड़े पैमाने पर सरकारी स्कूलों के इंफ्रास्ट्रक्चर, बस सेवाओं, टर्मिनल और अस्पतालों के आधुनिकीकरण का काम भी करवाया। हालाँकि नवीन पटनायक से यहाँ एक रणनीतिक चूक होती है। कोई भी राजनेता इन परियोजनाओं की निगरानी करते हुए खुद श्रेय ले लेता, लेकिन नवीन ने सब कुछ अपने प्रमुख सहयोगी और नौकरशाह V.K. Pandian को सौंप दिया, जो प्रशासन का चेहरा बन गए और अंत में सीएम से भी अधिक ताकतवर दिखाई दिए। नवीन एक ऐसे राजनेता हैं जो अपने आसपास किसी राजनीतिक प्रतिद्वंदिता की इजाजत नहीं देता देते। उन्होंने हमेशा ही अपने प्रशासन का सार्वजनिक चेहरा बनने के लिए नौकरशाहों पर भरोसा किया है। जब वो पहली बार सत्ता में आए, नवीन के दाएँ हाथ थे नौकरशाह प्यारी मोहन मोहपात्रा, जिन्होंने 12 साल तक वफादारी से सेवा की और उसके बाद सीएम के खिलाफ तख्ता पलट की कोशिश की। तख्ता पलट की कोशिश फेल हुई और नवीन पटनायक उन्हें राजनीतिक वनवास में भेज देते हैं। ये देखते हुए कि राजनीति में आया उड़िया नौकरशाह भी उनकी गद्दी छीन सकता था, उन्होंने एक गैर उड़िया आईएएस अफसर V.K. पांडियन को चुना। इस फैसले ने छोटे-छोटे असंतोषों की एक श्रृंखला की शुरुआत करी, जिसने जिसकी कीमत नवीन को अपना मुख्यमंत्री पद चुकाकर गंवाकर चुकानी पड़ी है। तो बीते एक दशक में सरकार और पार्टी में V.K. पांडियन का दबदबा बढ़ता रहा। इससे विपक्ष को कहने का मौका मिला कि उड़ीसा के प्रशासन के असली मुखिया V.K. पांडियन ही हैं। पांडियन सेवा से इस्तीफा दे देते हैं, BJD में शामिल हो जाते हैं और 2024 में प्रचार करना शुरू करते हैं। तो बीजेपी ने अपने प्रचार का अभियान उन्हें ही केंद्रीय मुद्दा बनाते हुए शुरू करना पड़ा। बीजेपी का कहना था कि तमिलनाडु के होने के बावजूद पांडियन नवीन के बाद सीएम बनेंगे, यह उड़िया अस्मिता का अपमान है। यहां तक कि पीएम मोदी ने उड़ीसा में अपने कुछ भाषणों में सीधे तौर पर इस मुद्दे का जिक्र किया। नवीन को एक साक्षात्कार में स्पष्टीकरण देता, देना पड़ा कि पांडियन उनके उत्तराधिकारी नहीं होंगे। यह सफाई थोड़ी देर से आई। नवीन पटनायक के हार का प्रमुख कारण केवल V.K. पांडियन नहीं है, बल्कि तमिल पहचान का वो झटका था जिसने नवीन के ओडिशा के किले को ढहा दिया। आ, कुल मिला के ये सारे रहे भी हैं मामले। संसद में केंद्र सरकार की ओर से पेश आंकड़ों को देखें तो दसवीं के बाद पढ़ाई छोड़ने वाले छात्रों के मामले में ओडिशा देश में शीर्ष पे है।
राष्ट्रीय औसत जो है वो 20.6 प्रतिशत है, जबकि उड़ीसा की दर करीब 50 प्रतिशत है। हालाँकि पिछले पाँच साल में सरकार ने स्कूलों को सुधारने की महत्वाकांक्षी शुरुआत की, लेकिन स्मार्ट क्लासरूम और उपकरण, अध्यापकों की कमी और शिक्षा की खराब गुणवत्ता की कमी को पूरा नहीं कर पाने के कारण उड़ीसा आलोचना का शिकार होता है। केंद्र के आयुष्मान भारत को काउंटर करने के लिए BJD सरकार ने लगभग सभी के लिए बीजू स्वास्थ्य कल्याण योजना जैसी बीमा प्रोग्राम भी शुरू की, लेकिन आ, लोग कहते हैं कि अस्पतालों और मेडिकल कॉलेजेस में अच्छे डॉक्टरों और स्वास्थ्य कर्मियों की कमी से योजना पूरा नहीं होती। रिपोर्टों में योजना सफल बताई जाती है। तो BJD सरकार ने श्रम केंद्रित आर्थिक गतिविधियों के लिए सुविधा नहीं दी, जैसे टेक्सटाइल उद्योग और फ़ूड प्रोसेसिंग। इन कमियों के अलावा खनन और चिट फंड में भ्रष्टाचार के बढ़ते आरोपों, स्थानीय नेताओं की गुंडागर्दी और कल्याणकारी योजनाओं में निष्पक्ष आवंटन में विफलता ने BJD के खिलाफ 24 साल से जमा हो रही एंटी इनकम्बेंसी यानी कि सत्ता विरोधी लहर को और मज़बूत किया। हालाँकि नवीन की निजी लोकप्रियता पार्टी और सरकार के खिलाफ असंतोष पर काबू पाने में कामयाब रही है। नवीन ओडिशा में बीजेपी के प्रवेश की चाबी सन 2000 तक बीजेपी को ओडिशा में शासन का मौका नहीं मिला। उसके बाद से लेकर 2009 तक उसने BJD के साथ मिलकर गठबंधन की सरकार चलाई। तो अटल बिहारी वाजपेयी और एल के आडवाणी की अगुवाई वाली बीजेपी ने कई कारणों से नवीन पटनायक को गठबंधन का पार्टनर बनाया। वो बीजू पटनायक के बेटे थे जिनका कद उड़िया लोगों में कल्ट था। पायलट के रूप में वो कई संघर्ष वाले देशों में बचाव के मिशन पे जा चुके थे, जैसे इंडोनेशिया। बीजू बाबू के प्रति लोगों में उत्सुकता थी। औद्योगिकरण के मार्फत ओडिशा की अर्थव्यवस्था को आधुनिक बनाने वाली उनकी कोशिशों को शिक्षित उड़िया लोगों की ओर से सराहना मिली। केवल सात साल सीएम रहने के बावजूद बीजू के व्यवहार और दिलेरी ने लोगों के बीच प्यार और प्रशंसा दिलाई। उड़ीसा के इतिहास में उनके अलावा और कोई ऐसा सीएम नहीं है जिसके किस्से आज भी जनता के बीच बड़े प्यार से सुनाए जाते हैं। बीजू पटनायक कांग्रेस के कद्दावर नेता थे, वो जवाहरलाल नेहरू के पसंदीदा थे, लेकिन इंदिरा गांधी के जमाने में पार्टी से अलग हो जाते हैं और उड़ीसा में कांग्रेस विरोधी राजनीति की धुरी बनते हैं। उन्होंने कांग्रेस को हराया, नब्बे से पंचानवे के बीच मुख्यमंत्री रहते हैं। कुर्सी से हटने के दो साल बाद जब संतानवे में बीजू का देहांत हुआ तो उनके अंतिम संस्कार में उमड़ी भीड़ को देखकर दिल्ली के राजनीतिक लोग हैरान रह गए। जल्द ही Biju Janata Dal का गठन हुआ और नवीन पटनायक पार्टी का चेहरा बने। बीजू पटनायक ने अपनी ज़िंदगी में कभी भी अपने बच्चों को राजनीति में करियर बनाने को प्रोत्साहित नहीं किया। साल 2008 में स्वामी लक्ष्मणानंद सरस्वती के मारे जाने के बाद कंधमाल दंगे में कई ईसाई लोग मारे थे, जिसके बाद बीजेपी और BJD गठबंधन में दरार पड़ गई। इसके बाद BJD ने अगले दम अगले चुनाव अकेले अपने दम पर लड़े 2009, 2014 और 2019 में सरकारें बनाई।
तो बड़ी चीज है कि नवीन पटनायक की राजनीति को देखें, आ, आ, कई सारी अनोखी चीजें नजर आती हैं कि वो एक तो महिलाओं और हाशिए पर रहने वाले लोगों पर फोकस करते हैं। उड़ीसा ऐतिहासिक रूप से गरीब राज्य था, जहां गरीबी की जड़ें गहरी थी। इसे सिर्फ औद्योगिकरण करने और नीचे नीचे तक इसके प्रभाव के जाने का इंतजार करते हुए हल नहीं किया जा सकता था। दूसरा, नवीन पटनायक ने समझा कि गरीब घरों में महिलाएं और बुजुर्ग लोगों को सरकारी मदद की ज्यादा जरूरत है। चौबीस सालों में नवीन पटनायक ने गरीब लोगों के लिए कल्याणकारी नीतियों का एक सुरक्षा चक्र बनाया। अच्छा उदाहरण देखें तो ममता स्कीम है, जिसमें 60 लाख गर्भवती महिलाओं और माओं को करीब उनतीस सौ करोड़ रुपए बैंक ट्रांसफर से लाभ मिला, ऐसा दावा है BJD का। इस स्कीम ने बाल मृत्यु दर की उच्च स्तर को कम किया। एक और सफल स्कीम है मधु बाबू पेंशन योजना, जो वरिष्ठ नागरिकों के अलावा विधवाओं, अनाथों, ट्रांसजेंडर समुदाय, एड्स और लेप्रोसी के मरीजों को भी कवर करती है। कोई आश्चर्य नहीं कि ग्रामीण उड़ीसा में महिलाएं और बुजुर्ग लोग पटनायक को प्यार से बूढ़ा बेटा कहते हैं। BJD शायद भारत में एकमात्र राजनीतिक पार्टी है जिसने लंबी अवधि में ग्रामीण महिलाओं के आर्थिक हालात सुधारने के लिए व्यवस्थित रूप से ध्यान दिया। मिशन शक्ति कार्यक्रम 2001 में शुरू होता है। अब यह राज्य में 70 लाख महिलाओं को रियायती लोन और अन्य आजीविका की परियोजनाओं को पेशकश करती है। इसकी सफलता ने नवीन पटनायक को ओडिशा के इतिहास में किसी भी नेता के मुकाबले महिला वोटरों का सबसे प्रिय बना दिया, क्योंकि पहली बार किसी ने उनकी हालत सुधारने के लिए इतना व्यवस्थित तरीके से काम किया था। मिशन शक्ति के राजनीतिकरण और महिलाओं का पार्टी कार्डर के रूप में इस्तेमाल का विपक्ष का आरोप पूरी तरह आधारहीन तो नहीं है, लेकिन पटनायक ने लोकसभा टिकट के बंटवारे में 33 प्रतिशत कोटा महिलाओं को देने का वादा करके महिला वोटरों में अपनी स्थिति को और मजबूत किया। और 2019 में कोटा शुरू किया और 2024 में इसे दोहराया भी। पार्टी नीति के तौर पर महिला कोटा लागू करने वाली BJD देश की एकमात्र पार्टी है। हमेशा सफेद कुर्ते और पायजामा में रहने वाले नवीन पटनायक पुराने समाजवादी राजनेताओं की याद दिलाते हैं। वो उड़िया भाषा अच्छी तरह समझते हैं, लेकिन 24 साल तक एक राज्य का सीएम रहने के बावजूद अच्छी तरह से उड़िया धारा प्रवाह नहीं बोलते। उनकी अक्षमता उनके पूरे मुख्यमंत्रित्व काल में तीखी आलोचना की वजह बनी रही। हालांकि आलोचना से उनकी शानदार चुनावी जीत या उनकी अभूतपूर्व अभूतपूर्व लोकप्रियता धूमिल नहीं होती। हर एक के लिए वो अलग शख्सियत हैं। बुजुर्गों के लिए वो एक तेज तर्रार बीजू पटनायक के सज्जन पुत्र हैं। शिक्षित लोगों के लिए उनकी अच्छी एशियाई अंग्रेजी लहजा और राजनीतिक सहयोगियों और प्रतिद्वंद्वियों के लिए उनका विनम्र व्यवहार सबसे आकर्षक है। आजीवन अविवाहित रहते हुए उन्होंने साधारण जीवन शैली अपनाई और व्यक्तिगत तौर पर बेदाग छवि का भी नवीन को लाभ मिला।
आठ सालों तक राज्य में बीजेपी के साथ मिलकर सरकार चलाने और कांग्रेस विरोधी राजनीति के बावजूद दिल्ली में कांग्रेस नेतृत्व से उनका कभी शत्रुतापूर्ण संबंध नहीं था। लेकिन सबके साथ समान दूरी रखने के उसूलों के चलते नवीन बीजेपी या कांग्रेस की अगुवाई वाले गठबंधनों में शामिल होने से हमेशा इनकार करते रहे। अब अटल बिहारी वाजपेयी की तरह ही नवीन के पद छोड़ने के बाद उड़ीसा और बाहर विभिन्न राजनीतिक दलों के समर्थकों के बीच चर्चा है कि क्या होगा BJD का। नवीन आज भी इन लोगों में लोकप्रिय हैं। अधिकांश नेताओं से अलग उनकी शालीनता और शांत व्यवहार ने उन्हें कई प्रशंसक भी दिए। नवीन भारत के सबसे सफल मुख्यमंत्री के तौर पर इतिहास में एक जगह बनाते हैं और विपक्षी पार्टी के तौर पे BJD का कैसा परफॉर्मेंस रहेगा यह देखे जानी बनता है। साथ ही पार्टी ने 24 साल लगातार शासन ही किया है और अब बड़ा सवाल यह है कि बिना सरकारी संसाधनों के खुद को कैसे बचाए रखेगी, देखने वाली बात है। तो अब पार्टी को अपने उत्तराधिकार के मुद्दे पर स्पष्टता भी लानी होगी जो ओडिशा के लोगों को स्वीकार्य हो। फिर यह भी कहा जा सकता है कि ओडिशा में जो कि अपनी क्षेत्रीय भाषा और ऐतिहासिक भाषाई पहचान के आंदोलन के आधार पर औपनिवेशिक शासन में गठित होने वाला पहला प्रांत था, यह क्षेत्रीय राजनीतिक दल की जगह तो लगभग बनी रहेगी। BJD अगर चाहे तो इस जगह को भरना जारी रख सकती है या उसे खुद को विघटित करके नए सिरे से स्थापित करने की कोशिश करनी होगी। इस पे चर्चा चलती रहेगी। हम भी लगातार बात करेंगे कि नवीन पटनायक के बाद उड़ीसा का भविष्य कौन, नया सीएम समेत तमाम बिंदुओं पे भी नजर बनी रहेगी। आपसे अपील है कि thinq 360 को सब्सक्राइब करें और आपको जानकारी कैसी लगी कमेंट करके बताएं।